स्टूडेंट्स, आज हम आपका सेकंड क्लास का ईवीएस में new chapter chapter number sixteen the world around us उसको स्टार्ट करेंगे। The world around us का मतलब क्या हुआ कि हमारे आसपास जो है वो दुनिया कैसी है। तो पहले जो है गेट स्टार्टेड में हम देखिए unscramble the jumble words and circle the planet in which we live on. यहाँ पर दिया हुआ है कि जो जंबल वर्ड्स हैं उनको अनस्क्रैम्बल करिए और जिस प्लेनेट पे हम रहते हैं उसको सर्कल करिए। क्या आप सभी को पता है हम किस प्लेनेट पे रहते हैं? हम अर्थ पे रहते हैं। ठीक है, आपको जो मैंने ये अनस्क्रैम्बल करके दिए हुए हैं वर्ड्स उनको आपने अपनी बुक में नोट डाउन करना है और लर्न भी करना है। अब हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा है the earth, Prithvi. The shape of the earth is like an orange. जो पृथ्वी है उसकी शेप कैसी है? उसकी शेप जो है एक संतरे की तरह है। It is slightly flat on the top and bottom. ये थोड़ी सी समतल है, कहाँ पे? टॉप मतलब ऊपर की तरफ से, बॉटम मतलब नीचे की तरफ से, मतलब कि पृथ्वी का जो ऊपर का हिस्सा है और नीचे का हिस्सा है वो फ्लैट है थोड़ा सा, जिस तरीके से एक ऑरेंज की शेप होती है। It is made up of land and water. ये किससे बनी है? लैंड मतलब भूमि और वाटर मतलब जल। We live on land, और हम कहाँ रहते हैं? हम लैंड पे रहते हैं, भूमि पे रहते हैं। Hills, valleys, mountains, deserts and plains are different landform. जो पृथ्वी के अलग-अलग भूमि पर जो स्थल हैं वो क्या-क्या हैं? हिल्स मतलब कि छोटी पहाड़ियाँ, वैलीज घाटियाँ, माउंटेन्स पहाड़, डेजर्ट्स रेगिस्तान और प्लेन्स मैदान। ठीक है, a model of the earth is called a globe. जो एक मॉडल होता है अर्थ का, जिस जो कि अर्थ की सेम स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है, उसको क्या कहते हैं? ग्लोब कहते हैं। लैंड फॉर्म, नेक्स्ट है land form. Land highlands are called hills. जो ऊंचे पृथ्वी जो समतल स्थल होता है उससे थोड़ा ऊंचे उठे हुए भाग को क्या कहते हैं? हिल्स कहते हैं, पहाड़ियाँ कहते हैं। दे आर यूजुअली रॉकी. ये कैसी होती हैं? नॉर्मली चट्टानों से बनी होती हैं। Mountains are tall rocky structure. और जो पहाड़ होते हैं वो क्या होते हैं? बड़े-बड़े चट्टानों से बनी हुई संरचना होती है या बनावट उनकी ऐसी होती है, बहुत बड़े-बड़े होते हैं और वो चट्टानों से बने होते हैं। They are very large in size. Large मतलब बड़े, ये बहुत ही बड़े होते हैं आकार में। वैलीज, वैलीज मतलब घाटियाँ। A valley is a low lying area between two mountains. जो वैली है वो क्या होती है? दो जो पहाड़ हैं उनके बीच की जगह होती है, जो कि जहाँ से रास्ता निकलता हो।
It has very fertile land. यहाँ पर जो भूमि होती है, जो मैदान होता है, वो बहुत ही उपजाऊ होता है। फर्टिल लैंड मतलब उपजाऊ भूमि होती है वहाँ की। Deserts, deserts are area with very little rainfall. जो डेजर्ट होते हैं वो कैसा एरिया होता है जहाँ पर बहुत ही कम बारिश होती है। They are covered with sand और रॉक। और ये किससे ढके हुए होते हैं? या तो रेत से या फिर चट्टान से। Very few plants and animals are found in a desert. और बहुत ही कम पौधे और जानवर जो हैं डेजर्ट में पाए जाते हैं। इसको आज हम इतना ही करेंगे। आज हमने आपको अर्थ के बारे में बताया है, लैंडफॉर्म के बारे में बताया है, वैली के बारे में बताया है और डेजर्ट के बारे में बताया है। अगली क्लास में हम आगे का चैप्टर जो है रीड आउट करेंगे। आपने इस चैप्टर को फिर से केयरफुली रीड आउट करना है और इसके साथ मैं आपको इसका एक question, what is a mountain, mountain किसे कहते हैं वो सेंड करूंगी। उसको आपने नीट एंड क्लीन अपनी कॉपी पे नोट डाउन करना है और लर्न भी करना है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.